हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? तो अब आपके जून 2023 के जो एग्जाम्स थे वो अब फिनिश हो चुके हैं, ठीक है। आपने थोड़े दिन रेस्ट भी कर लिया है, अब वापस से लग जाओ अपने दिसंबर के अटैम्प्ट के लिए, क्योंकि अब सिर्फ पाँच छः महीने ही है दिसंबर के एग्ज़ाम के लिए। अभी से ही लगोगे दिसंबर के एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, तब जाके आपको पाँच छः महीने बाद ये कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ भाई अब मैं तैयार हूँ दिसंबर के एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, ठीक है। तो आप बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत करो, आज से ही लग जाओ, इनफैक्ट अभी से ही लग जाओ अपनी पढ़ाई के लिए, ठीक है। तो अब इस वीडियो में हम दिसंबर के अटेम्प्ट के लिए कुछ स्ट्रेटजीज़ के बारे में बात करेंगे और मैं कुछ ऐसी स्ट्रेटजीज़ बताऊंगी आपको, कुछ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी जो आपको काफ़ी हेल्प करेगी अपने दिसंबर के एग्जाम को क्रैक करने के लिए, ठीक है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो आप अपने सिलेबस को अच्छे से देख लो। आपका जो पेपर वन का सिलेबस है, पेपर टू का जो सिलेबस है, अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग उस सिलेबस को अच्छे से देख लो। सिलेबस को देख लो कि उसमें कितने टॉपिक्स दिए हुए हैं। आपके पेपर वन में टोटल टेन चैप्टर्स दिए हुए हैं, उन टेन चैप्टर्स के अंदर भी कितने सब चैप्टर्स दिए हुए हैं, कितने सब टॉपिक्स दिए हुए हैं, कौन-कौन से सब टॉपिक्स हैं उन चैप्टर्स के अंदर, उनको अच्छे से देख लो। पेपर टू में कितने चैप्टर्स हैं, कौन-कौन से चैप्टर्स हैं, कौन-कौन से सब टॉपिक्स हैं, उनको अच्छे से देख लो। आप सिलेबस को अच्छे से देखने से होगा क्या, अब आपको करंट अफेयर्स को भी प्रिपेयर करना होता है अपने एग्जाम के लिए, तो आपको अगर अपना सिलेबस पता होगा ना तो आप अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग अपने करंट अफेयर्स को ईजिली है ना प्रिपेयर कर पाओगे। अब आपको पता है कि आपके पेपर वन में इन्वायरमेंट का चैप्टर दिया हुआ है, तो इन्वायरमेंट से रिलेटेड कोई भी करंट अफेयर की न्यूज़ आएगी तो आपको पता रहेगा कि हाँ ये टॉपिक मेरे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप उसको अपने करंट अफेयर्स के अंदर ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपको ईजी होगा, आप अपने करंट अफेयर्स को भी प्रिपेयर कर सकते हो। कोई भी न्यूज़ आती है, कोई भी इंफॉर्मेशन आती है, आपको लगता है कि ये इन्फॉर्मेशन मेरे टॉपिक, मेरे सब्जेक्ट से रिलेटेड है, तो आप उसको अपने नोट्स के अंदर लिख सकते हो, ठीक है। तो सिलेबस देखना बहुत ज़रूरी है। तो शुरू करने से पहले सबसे पहले क्या करो, सिलेबस को डाउनलोड करो, ठीक है, उसकी फोटोकॉपी करा लो या फिर अपनी कॉपी के अंदर उसको लिख लो, लेकिन सिलेबस को अच्छे से देख लो कि कितने चैप्टर्स हैं, कौन-कौन से चैप्टर्स हैं, उनके अंदर कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, ठीक है, ताकि आपको आइडिया हो, आपको पता चले कि आप क्या पढ़ रहे हो, ठीक है। ऐसे ही नहीं कि भाई सिर्फ बस मैं पढ़ रहा हूँ पढ़ रहा हूँ, लेकिन क्या पढ़ रहा हूँ वो ही आपको नहीं पता है, ठीक है। तो सबसे पहले सिलेबस देखो ताकि आपको पता चले कि आप क्या पढ़ रहे हो, किस टॉपिक में क्या पढ़ रहे हो, ठीक है। दूसरी बात अगर मैं करूँ आपकी बुक्स की, तो काफ़ी स्टूडेंट्स पूछते हैं कि मैम बुक्स कहाँ से लें, कौन सी बुक पढ़ें, पेपर वन के लिए कोई बुक बता दो, पेपर टू के लिए कोई बुक बता दो। तो ये मैं बोल देती हूँ कि कोई भी स्पेसिफिक बुक नहीं होती है आपकी पेपर वन या फिर पेपर टू के लिए, ठीक है। आप लोग इतने बड़े मैच्योर स्टूडेंट्स हो कि जो आपके नोट्स वगैरह हैं, स्टडी मटेरियल है, वो आप ऑनलाइन इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। तो ये जो बुक वाला क्वेश्चन है ना कि मैम पेपर वन की बुक कहाँ से लें, पेपर टू की बुक कहाँ से लें, वो प्लीज़ बार बार मत पूछा करो, क्योंकि पेपर वन पेपर टू की कोई स्पेसिफिक एक बुक होती ही नहीं है।
अगर मैं पेपर वन की बात करूँ तो के वी एस मदान, अरिहंत, ऐसी कुछ आपको बुक्स मिल जाएगी जो कि आपको सिर्फ रेफरेंस के लिए हेल्प करेगी, आपको सिर्फ एक आइडिया देगी कि अच्छा मेरे इतने चैप्टर्स हैं और इन चैप्टर्स के अंदर क्या-क्या दिया हुआ है, कौन-कौन से टॉपिक्स दिए हुए हैं। लेकिन पूरा सिलेबस आप सोचो कि आपको एक ही किताब के अंदर मिल जाए तो वो कहीं पे भी नहीं मिलेगा, ठीक है। अब रही बात आपके पेपर टू की, तो पेपर टू के लिए आपको कोई भी किताब लेने की ज़रूरी नहीं है। आपने जो अपने ग्रेजुएशन के अंदर जो भी बुक्स ली थी उसको वापस से निकालो, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएशन में जो आपका सब्जेक्ट था उस सब्जेक्ट वाली बुक को वापस से निकालो, ठीक है, और उन बुक से अपने यूजीसी नेट पेपर टू को प्रिपेयर करो। पेपर वन के लिए आप अरिहंत की बुक, केवीएस मदान, पियर्सन की बुक को रिफ़र कर सकते हो, लेकिन फिर से मैं यही कहूँगी कि कोई भी एक स्पेसिफिक बुक नहीं होती है जिसमें आपको सारा सिलेबस एक ही जगह पे मिल जाएगा, ठीक है। आप ये बुक्स ले सकते हो ताकि आपको आइडिया मिल जाए, लेकिन बाकी सारा मटेरियल जो है वो आपको ऑनलाइन ही फाइंड आउट करना पड़ेगा। और पेपर टू के लिए जो भी आपकी पुरानी किताबें हैं ना, ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन की, जो जो भी धूल खा रही है उनको वापस से निकालो, साफ करो और उनसे पढ़ाई शुरू करो, ठीक है। अब थर्ड टॉपिक अगर मैं बात करूं तो वो है आपकी स्ट्रेटजी की। अब काफ़ी स्टूडेंट्स पूछने की पूछते हैं कि मैम स्ट्रेटजी कैसे बनाएं, आप बताओ कि हम स्टार्ट कैसे करें, कोई स्ट्रेटजी बताओ, ठीक है। तो स्ट्रेटजी कुछ नहीं होती है, आपको अपनी स्ट्रेटजी खुद को ही बनानी है। आपको कोई दूसरा स्ट्रेटजी क्यों बना के देगा, या फिर किसी दूसरे की बनाई हुई स्ट्रेटजी को आप क्यों अपनाओगे? अपनी स्ट्रेटजी आप खुद बनाओगे ना, तो अपनी स्ट्रेटजी अपने अकॉर्डिंग खुद बनाओ, ठीक है। बस मैं यही बोलूँगी कि अपना टाइम टेबल बना लो, एक डेली का एक टाइम टेबल बना लो। उस टाइम टेबल को ऐसे लिखो मत बच्चों जैसे जो हम पहले टाइम टेबल बनाते थे ना कि मैं सुबह सात बजे उठूंगी, सात से आठ फिर मैं रेडी होंगी, फिर आठ बजे स्कूल के लिए जाऊंगी, फिर तीन बजे स्कूल से आऊँगी। ये बच्चों जैसा टाइम टेबल मत बनाना। अब आप बड़े हो चुके हो तो उस हिसाब से टाइम टेबल बनाना। टाइम टेबल को लिखने की ज़रूरत नहीं है कि आप कॉपी लेके पेन पेंसिल से बैठ के लिखो पाँच से छः ये करूँगी, छः से सात ये करूँगी, नहीं। उसको अपने दिमाग में रखो कि आज मुझे क्या करना है। डेली का टाइम टेबल आप अपने डेली डेली रूटीन के बेसिस पे बनाओ, क्योंकि रोज़ रोज़ अलग अलग एक्टिविटीज़ होती है हमारे घर में, तो उसके अकॉर्डिंग हमको टाइम टेबल बनाना पड़ता है, ठीक है। तो अपना टाइम टेबल डेली बनाओ। सुबह उठते ही पहले सोच लो कि आज मेरे घर पे ये ये काम है, मुझे इस टाइम पे ये करना है, इस टाइम पे रेस्ट करना है, ये मुझे बाहर जाना है, ये मुझे घर का काम करना है, इतने बजे मुझे नोट्स लगाने हैं, इतने बजे मुझे मॉक टेस्ट करना है, ठीक है। तो डेली का टाइम टेबल खुद अपने हिसाब से सेट करो, ठीक है। और सबसे ज़रूरी बात है आपकी कंसिस्टेंसी की। कुछ भी पढ़ो, डेली पढ़ो उसको। एक दिन भी अगर आप छोड़ दोगे ना किसी भी चीज़ को, किसी भी टॉपिक को, किसी भी सब्जेक्ट को, तो फिर अगले दिन आप जब पढ़ोगे तो आपको आलस आएगा, आपको लगेगा कि यार आज भी थोड़ा रेस्ट कर लेती हूँ, दो बजे से पढ़ूंगी, फिर दो का वो तीन हो जाएगा, तीन से चार हो जाएगा। इसलिए डेली कम से कम आपको पाँच छः घंटे तो देने ही है अपनी पढ़ाई को, और डेली पाँच छः घंटे देने हैं मतलब देने हैं, चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। अब डेली का टाइम टेबल आपको अपने अकॉर्डिंग बनाना है।
अगर आप आज सुबह अपना टाइम टेबल पूरा करते हो, ठीक है, यानी कि आप अगर अपना टाइम टेबल आज पढ़ने का सुबह बनाते हो और हो सकता है कल आपको सुबह कुछ काम आ गया तो आप रात को कंप्लीट करो अपना सिलेबस, लेकिन कंप्लीट करो डेली का डेली अपना एक टॉपिक सेट कर लो कि आज मुझे इतना पोर्शन कंप्लीट करना है और रोज़ उस पोर्शन को कंप्लीट करने के बाद ही अपने बेड पे जाके सोना है, ठीक है। रोज़ का रोज़ आपको एक एटलीस्ट मॉक टेस्ट तो लगाना ही है। मैथ्स में और आपके पैसेजेस में मैं ये कहूँगी कि डेली आपको एक दो पैसेज सॉल्व करने हैं और आपको आधे घंटे मैथ्स के और रीजनिंग के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है। और बाकी जितने भी चैप्टर्स हैं उनके आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं टॉपिक वाइज, ठीक है। हफ्ते में एक दिन ऐसा रखो जब आप अपना पूरा पढ़ा हुआ सात दिन में आपने क्या पढ़ा है उसको पूरा रिवाइज करो और उसके मॉक टेस्ट लगाओ, ठीक है। और बाकी जितनी भी स्ट्रेटजी है, कैसे पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, वो सब आपको अपने अकॉर्डिंग ही देखनी होगी, ठीक है। तो ये मेरी कुछ तरफ से टिप्स थी आपको। अगर आप इन टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करोगे तो आपको दिसंबर के एग्जाम को क्रैक करने में I am sure कि काफ़ी हेल्प मिलेगी आपको इनसे, ठीक है। तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक एंड शेयर कर देना, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे हम जो भी क्लासेस लेते हैं उसकी नोट्स, पीडीएफ वगैरह सब हम वहाँ पे अपलोड करते हैं, ठीक है। और भी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो हमारे स्टूडेंट्स तक हम पहुँचाते रहते हैं टेलीग्राम के थ्रू, ठीक है। तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। Thank you.